दोस्तों, आज साल का पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है और इस ग्रहण पर कई सारी ऐसे काम हैं जो नहीं करने चाहिए, जैसे कि मंदिर के कपाट बंद कर देने चाहिए, बाहर नहीं निकलना चाहिए सूर्य ग्रहण के दौरान, क्योंकि ग्रहण के समय कुछ ऐसी तरंगें होती हैं जो हावी हो सकती हैं और उससे निकलने वाली जो तरंगें हैं बहुत ही बुरी होती हैं, जिससे मनुष्य पर काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ता है। खासकर गर्भवती महिलाओं को इस बात का खासा ख्याल रखा, रखना चाहिए, उन्हें बाहर नहीं जाना चाहिए, सूर्य ग्रहण को नहीं देखना चाहिए, क्योंकि उसमें से जो तरंगें निकलती हैं बहुत ही हानिकारक होती हैं और वो शिशु के ऊपर बुरा असर डाल सकती हैं। तो इस तरह से गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण या फिर chandragrahan से बचना चाहिए। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को चाकू, सुई या फिर कटर यानी कि लोहे के सामानों का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा किया जाता है तो बच्चे पर बुरा प्रभाव पड़ता है। तो आप लोग भी सतर्क रहें, जो भी गर्भवती महिलाएं हैं सतर्क रहें, घर से बाहर ना निकलें। और आज ग्रहण लगने वाला है थोड़ी देर में। वैसे भी यह भारत में बहुत ही कम दिखने वाला है, भारत में इसका असर बहुत ही कम है। आप लोग जो भी खाना पीना है अभी खा सकते हैं, क्योंकि ग्रहण के दौरान न तो खाना बनाया जाता है और न ही खाया जाता है। तो इस तरह से आप लोग भी खा लीजिए और घर से बाहर ना निकलें। कोई भी शुभ कार्य करने से बचना चाहिए ग्रहण के दौरान, क्योंकि कोई भी शुभ कार्य किया जाता है तो वो सफल नहीं हो पाता है। इसलिए मान्यता है कि कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। लेकिन इसी बीच आज के दिन एक और त्यौहार है, वट सावित्री पूजा। जी हाँ, जो औरतें अपने पति की लंबी आयु के लिए ये व्रत रखती हैं, तो आज ही के दिन ये व्रत भी है। तो अगर आप लोग करते हैं तो अच्छे से कीजिए अपने पति की लंबी आयु के लिए। चलिए, अगर अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए।